हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है Vancy and Ashu vlogs और मेरा नाम है वंदना। तो दोस्तों आज है 20 तारीख और ये सुबह का टाइम है, सुबह के साढ़े आठ या आठ ऐसे ही बज रहे थे। आज मैं मॉर्निंग में आई थी वॉक करने के लिए और मेरे साथ ना मेरे हस्बैंड भी आए थे वॉक करने। एक्चुअली आज मौसम थोड़ा अच्छा था ना, धूप वगैरह निकल गई थी, इसलिए ना आज हम लोग सुबह ही आ गए थे। तो आप देख सकते हैं हल्की हल्की सी धूप बस अभी निकलना स्टार्ट हुई है, लेकिन अभी ना सुबह उतनी ठंड नहीं लग रही थी, अभी ठंड थोड़ी सी कम हो गई है। इधर तो ना लखनऊ में तीन चार दिनों से धूप ही निकल रही है और ठंड तो ऐसा लग रहा है कि ये मार्च का ही महीना आ गया है। और बस अभी हम लोग आ गए वॉक करके वापस। और सबसे पहले सुबह ना उठते सबसे पहले जो ऑस्कर एम्बो है ना उनकी वॉक होती है और फिर उसके बाद आज हमने अपनी पहली वॉक की मॉर्निंग में मतलब। और फिर अब मैं आ गई हूँ चाय बनाने के लिए। तो अभी हमने सुबह से चाय नहीं पिया था, तो वॉक करने के बाद बस अभी चाय पी रहे। चाय पीने का मन तो करता ही है ना सुबह सुबह, तो मतलब मेरा ऐसा होता है कि चाय के बिना ना मेरी तो दिन की शुरुआत ही नहीं होती है। बस लगता है कि पहले एक कप चाय मिल जाए ना, फिर उसके बाद दिन भर अपना काम करो, कोई टेंशन नहीं है। तो देखिए दोस्तों चाय जो है ना बन के तैयार हो गई है। अब यहाँ पे हम लोग चाय पी लेते हैं और फिर हम मैंने चाय वगैरह पिया। फिर उसके बाद घर का झाड़ू पोछा सब कुछ बर्तन वर्तन जो भी सब था वो सब किया। सारे काम करने के बाद फिर मैंने यहाँ पे नहा लिया है और आज मैंने ना हेयर वॉश भी कर लिया है, आ, क्योंकि ना आज कल थर्सडे था, कल मैंने बाल धोए नहीं, आज फिर मैंने आज मैंने अपना जो हेयर वॉश है आज वो कर लिया है। तो अब नहाने के बाद भी एक कप चाय बनती है। जो सुबह वाली चाय पी थी ना उस चाय में और इस चाय में कम से कम दो ढाई घंटे का डिफरेंस है। मैं आपको बस ऐसे ही बता रही हूँ क्योंकि बीच में बहुत सारा काम था। तो फिर नहाने के बाद तो चाय पीने का मन बिल्कुल ही करता ही है। और ठंड का अभी तो ठंड सुबह ऐसा लग रहा था कि धूप निकलेगी, लेकिन अभी धूप निकली है लेकिन उतनी तेज़ नहीं निकली है, थोड़ी छायादार टाइप की धूप निकली है, आप देख सकते हैं। तो अभी शायद दस साढ़े दस बज रहे थे। तो आज मैंने जो रजाई है ना, देखिए आप देख सकते हैं गेट पे मैंने फैलाई है एक रजाई, मैंने जो कपड़े वाले स्टैंड है उस पर फैलाई है, क्योंकि थोड़ी धूप निकली थी ना, मैंने सोचा तो धूप में थोड़ा सा डाल दो ना तो जो जर्म्स वगैरह हैं थोड़े से ख़त्म हो जाते हैं। तो मैंने वही बाहर डाल दिया था। और ये मैं और हिमांशु ऑस्कर एम्बो हम सब चाय पी रहे हैं, मतलब चाय मैं और हिमांशु पी रहे हैं, ऑस्कर एम्बो भी बिस्किट खा रहे थे और हम लोग भी ना चाय और बिस्किट खा रहे थे। तो बस अभी हमने चाय बिस्किट खा लिया है। तो फिर अब मैं आ गई हूँ अपना जो नाश्ता है वो बनाने के लिए। बिस्किट वगैरह थोड़ा सा चाय में से खा लो ना एक दो बिस्किट तो थोड़ा सा ठीक रहता है, नहीं तो खाली पेट रहता है ना। तो बस यहाँ पे आज मैं बनाऊँगी एग ब्रेड ऑमलेट होता है ना, आज मैं वही बनाऊँगी। तो मैंने ना उसके लिए प्याज काट लिया है और हरा धनिया काटा है और उसमें मैंने लाल मिर्च काटा है। अच्छा मेरे पास शिमला मिर्च नहीं था, अगर वो होता ना तो वो भी मैं चॉप करके डाल देती।
तो फिर और भी ज़्यादा वो न्यूट्रिशनल जो है वो बन जाता। तो यहाँ पे ना जो ब्रेड लिया है मैंने, तो ब्रेड की जो कॉर्नर्स है ना मैं उनको निकाल रही हूँ। तो मतलब मुझे वैसे अलग से बिल्कुल नहीं निकालना था कि लेकिन कोई कोई टूट जा रहे थे, लेकिन मुझे जो ये कॉर्नर्स है ना इनका मैं मुझे बस यूज़ करना है और जो निकाल रही हूँ पार्ट उसका भी यूज़ करना है, तो ये वेस्ट बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो आज मैं फिर मैंने पैन लिया है, उसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा घी, मतलब क्योंकि जित तीन कॉर्नर है ना तो तीन ब्रेड ऑमलेट बनेंगे, एक मेरे लिए दो हिमांशु के लिए। तो मैंने इस तरह से जो कॉर्नर है ना मैंने रख दिया है पैन में घी डाल के, और फिर उसके बाद जो एग का बैटर बनाया हुआ था वो मैंने डाल दिया है। जब हल्का हल्का पक गया ना नीचे से, तो फिर जो कॉर्नर जो मैंने ब्रेड निकाला था ना टुकड़ा काट के, तो ऊपर से मैंने उसको रख दिया, फिर मैंने उसको फ्लिप कर दिया, दूसरी साइड में पलट दिया है। तो अब ये है ना कि इसी तरह से वो पक जाएगा, तो मैंने उसको साइड में कर दिया है। और साथ ही साथ जो दूसरा है ना वो भी मैं इसी तरह से बना लूँगी, क्योंकि जो भी पहला है ना वो भी हल्के हल्के से वो भी पक रहा है अभी, क्योंकि जो ब्रेड है ना थोड़ा सा मतलब अच्छे से कुरकुरा टाइप का क्रिस्पी हो जाएगा धीमे धीमे आँच पे सेको। तो इसी तरह से मैंने जो तीनों ब्रेड ऑमलेट है ना इसी तरह से बना लिया। और ये देखिए मैंने बीच में से कट कर दिया था, तो खाने में भी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। तो इसी तरह देखिए खाना तो वही होता है, बस थोड़ा सा बनाने का स्टाइल चेंज कर दो ना तो देखने में तो अच्छा लगता ही है और खाने का जो स्वाद है ना वो भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे जो कपड़े वगैरह थे ना वो मैं पहले लगाना भूल गई थी, तो बस अभी नाश्ता हमने कर लिया। अब नाश्ते के बाद ये जो कपड़े हैं मैंने कपड़े भी लगा दिए। तो कपड़े लगाने के बाद अब मैं सोच रही हूँ ना पहले मैं दाल चढ़ा चढ़ा देती हूँ। तो आज ना चने की जो दाल है ना मैं वही बनाऊँगी। तो मैं आज मतलब तड़का, वैसे तो चने की दाल ज़्यादातर तड़का लगा के बनाई जाती है तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मैं तड़का लगा के नहीं बनाऊँगी, मैं बस ना दाल डाल दूँगी उसमें। और एक आधी प्याज ना सुबह जब मैंने ऑमलेट बनाया था ना तो वो आधी प्याज कटी बची हुई थी तो वो है, और एक टमाटर मीडियम साइज़ का ना वो मैंने डाल दिया, और एक हरी मिर्च काट के डाल दिया है, और जो हल्दी नमक है वो डाला है। तो मसाले में बस इतने डालूँगी और मैं सीटी लगा के इसको उबाल लेंगे। और बस ये मेरी दाल ना ऐसी रहेगी, इसमें मैं ना कोई भी अलग से तड़का वगैरह ऐड नहीं करूँगी। तो ये हमारी दाल हो जाएगी। और खाने में ना दाल सच में बहुत अच्छी लग रही थी, सिंपल सी लग रही थी बट अच्छी लग रही थी। तो बस अब मैं साथ ही साथ ही जो बर्तन है ना नाश्ते वाले इनको भी वॉश कर लेती हूँ जब तक उधर दाल बन रही है। तो बस इसी तरह से दोस्तों मेरा जो सिंपल, मैं बहुत ही ना सिंपल तरीके से रहती हूँ और जो मेरे घर का काम है दिन भर उन्हीं कामों में बिज़ी रहती हूँ। छोटे मोटे जो काम है ना उसको उसको करती रहती हूँ। और कहीं ज़्यादा कुछ कहीं बाहर ज़्यादा आना जाना होता ही नहीं। आप लोग देख देखते ही हो कि ज़्यादातर मैं घर ही में रहती हूँ। कभी कभार होता है कि मतलब दो तीन महीने में एक दो बार ही मेरा आना जाना होता है कहीं पर, नहीं तो फिर अपने घर के काम में ही करके मैं खुश रहती हूँ।
और अभी उधर दाल बन रही है तो आज मैं सोची थी ना क्या सब्ज़ी बनाऊँ। एक तो पालक रखा हुआ था और फिर मैंने और मेथी और सोया मेथी रखा हुआ था। फिर मैंने सोचा कि सोया मेथी बना देती हूँ, पालक फिर मैं कल बना लूँगी। तो ना सब्ज़ी वाले भैया आए थे ना, सो आज ही सुबह ही मैंने ये सब्ज़ी लिया है। आज लिया था या कल लिया था पता नहीं, मुझे याद नहीं आ रहा, शायद आज ही लिया है। तो सो, सोया मेथी आज मैं बना रही हूँ, तो बस इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। अच्छा अभी इतना टाइम नहीं था कि मैं उसको ना बैठ के जो खाली खाली पत्ते तोड़ूँ, तो मैं क्या करती हूँ ना, जैसे गांठ बंधी रहती है ना, मैं उसी टाइम पे चक्कू से ना काफ़ी जो मोटी मोटी है ना वहाँ तक पूरा एकदम काट देती हूँ। और चॉपिंग करते हुए तो पतला पतला काट देती हूँ ना, तो जो बड़ी बड़ी है ना वो नहीं रहती है, बस अच्छे से चॉपिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ पे जो है ना सब्जी को बहुत अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी रेत बहुत सारी रहती है, जो हरी सब्जियाँ रहती है ना खासकर उसमें तो बहुत अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए। नहीं तो अगर थोड़ा सा भी कुछ रह गया ना, एक दो कट टुकड़ा भी या पार्ट रह गया ना, तो मुंह में आ जाता है किरकिरा, पूरा खाने का स्वाद है ना वो ख़राब हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे ना जो सोया मेथी है, मैं इनको फटाफट बारीक बारीक अपने चॉपर पे काट लूँगी। तो बस मैं अब मैं एक आलू मैं डालूँगी सोया मेथी में, ज़्यादा आलू नहीं डालूँगी, एक आलू काफ़ी हो जाता है। तो जो नया आलू है बस उसी को ना मैंने चाकू से ही छील दिया है, क्योंकि जो छीलना है ना उसे छीलने की ज़रूरत पड़ती नहीं, पतला सा बिल्कुल इसका छिलका होता है वो निकल जाता है, बहुत ईजीली चाकू से ही निकल जाता है। तो देखिए जो दाल है ना वो भी बन गई है। तो इधर मैं अब मैं चढ़ा दूँगी सब्जी, और तो बस वही जो आयरन की कढ़ाई है मैंने वही ले लिया है, और फिर मैंने तेल में तेल डाल दिया है, उससे मैंने हींग डाला है, और फिर मिर्च और लहसुन मैंने काटा था तो वो डाल दिया है। तो मिर्च मिर्च लहसुन जब थोड़ा ब्राउन हो जाएगा उसके बाद हल्दी नमक डालना है। तो बस मेथी की सब्ज़ी मुझे लगता है ज़्यादातर घरों में ऐसी ही सिंपल सी बनती है, मतलब मैं तो बिल्कुल सिंपल से ऐसी बनाती हूँ। और आप लोग दो देखते हो कि जो मेरा खाना आ, मैं बनाती हूँ ना तो एकदम सिंपल तरीका, बहुत ही सिंपल तरीके से ही बनाती हूँ, ज़्यादा छनन मनन ज़्यादा नहीं करती हूँ। मतलब मुझे सिंपल खाना ही ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा ऑयली भी मुझे पसंद नहीं है। तो बिल्कुल क्योंकि हम रोज़ रोज़ तो इतना ऑयली खा नहीं सकते ना। तो उधर देखिए मैंने सब्जी अभी गैस पे चढ़ी हुई है, तो ये जो रजाई मैंने फैलाई थी ना बस इसको थोड़ा बहुत झाड़ रही हूँ मैं, क्योंकि थोड़ा डस्ट सा निकल रहा था ना, तो इसलिए मैं सोचा कि थोड़ा झाड़ दूँगी ना थोड़ा साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे ना उठा के अब मैं इनको अंदर रख दूँगी, क्योंकि सुबह का ही फैलाया हुआ है ना, तो अभी ठीक हो गया है, मतलब अच्छा खासा सूख गया था। और फिर ये जो कपड़े मशीन में लगाए थे ना वो भी धुल चुके हैं, तो बस इनको भी फैला दूँगी।
तो बस दोस्तों ये यही होता है कि मेरा ना सिंपल सा काम, जो घर के छोटे मोटे काम है, यही मैं मैं दिन भर करती रहती हूँ और बस अपने काम में मैं बिज़ी रहती हूँ, ज़्यादा मेरा कहीं आना जाना भी नहीं है। तो दोस्तों ये था मेरा आज छोटा सा ब्लॉग। आप कमेंट करके बताइएगा आपको मेरा ब्लॉग कैसा लगता है। और इसी के साथ दोस्तों मैं इस ब्लॉग को एंड करती हूँ। I hope आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा और फिर मैं आपसे मिलती हूँ कल एक न्यू ब्लॉग के साथ। Bye bye, take care.